नमस्कार दोस्तों, welcome to a new video. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपना facebook पेज का शेयरिंग सेटअप सिर्फ पाँच मिनट में वो भी खुद से तैयार कर सकते हैं। मतलब आपका जो facebook पेज है उसका पोस्ट को हज़ारों ग्रुप में, मल्टीपल ग्रुप में एक ही साथ में एक ही क्लिक में कैसे शेयर किया जा सकता है, उसके लिए चाहिए Facebook Sharing Setup और उसके लिए जो सीखना पड़ेगा इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे। मतलब इस वीडियो से आप क्या क्या सीखने वाले हो। नंबर वन, जैसे क्रोम को कैसे क्लोन किया जा सकता है। नंबर टू, आप अपना जो मल्टीपल अकाउंट है, मल्टीपल आईडी है, उसको कैसे बनाया जा सकता है। और नंबर थ्री है जो हज़ारों मल्टीपल ग्रुप में आपका जो facebook पेज का पोस्ट है उसको कैसे शेयर किया जा सकता है। तो ये जो वीडियो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीखने वाले हो। मतलब इस वीडियो को शुरू से ख़त्म तक, मतलब एंड तक पूरा आपको देखना पड़ेगा। इसका अगर एक भी पार्ट आपने स्किप कर दिया तो आप सीख नहीं पाएंगे और इसका भी जो भी स्टेप्स है आपका मतलब दिमाग में घुसेगा नहीं। और एक बार घुस गया और एक बार आपने इसको समझ लिया तो ज़िंदगी आप भूल नहीं पाएंगे। मतलब इस वीडियो को शुरू से एंड तक बिना स्किप किए देखिए और इसका हर एक स्टेप आपके लिए इम्पोर्टेंट है। और आपका facebook पेज को आप ग्रो कराना चाहता है और अपना facebook पेज के लिए जो दस हज़ार फॉलोअर्स और छः लाख वॉच टाइम चाहिए वो भी इस वीडियो को देखने के बाद कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों बिना देर की वीडियो को आगे देखते हैं और अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक ठोको। चलो दोस्तों वीडियो के आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये जो शेयरिंग सेटअप है आपको मोबाइल डाटा में करना होगा। अगर आप ब्रॉडबैंड यूज़ करेंगे तो आपके लिए दिक्कत हो सकता है। जैसे अगर आप ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहे हो तो फिर अगर आपको पकड़ लिया तो हो सकता है कि एक आदमी एक ही अकाउंट से हज़ारों ग्रुप में क्यों शेयर कर रहे हैं, वो भी एक ही प्लेस से, इसके पीछे क्या कारण हो सकता है वो आपको पकड़ सकता है। लेकिन अगर आप मोबाइल से यूज़ करते हो, मोबाइल डाटा से, तो मोबाइल डाटा का जो फ्लक्चुएशन होता है उसके लिए आपको पकड़ना उतना आसान नहीं हो। तो दोस्तों अपना मोबाइल डाटा यूज़ कीजिए। तो अगर आपके घर में बहुत सारा मोबाइल है, मतलब अलग अलग मेंबर का अलग अलग फ़ोन है, तो अलग अलग डाटा से आप इस शेयरिंग सेटअप को तैयार कर सकते हो। अगर नहीं है तो क्या किया जा सकता है, और ब्रॉडबैंड से अच्छा मोबाइल है, ये सोच के आप आगे बढ़िएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसका जो स्टेप्स है ये तो बहुत भूलने वाला स्टेप, तो मैंने इंट्रो दे दिया आप सभी को, उसके बाद मोबाइल डाटा के बारे में बोल दिया। अभी क्रिएट फोल्डर करना पड़ेगा। दोस्तों ये जो स्टेप्स है, मतलब ये जो आपको फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा वो आप सी ड्राइव छोड़कर, मतलब जहाँ पर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम्स है उसको छोड़कर कहीं भी दूसरे ड्राइव में आप कर सकते हैं। लेकिन जो जहाँ पर आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वहाँ पर आप करेंगे तो आपके लिए दिक्कत हो सकते हैं, ठीक है। समझ लीजिए मैं ई ड्राइव को ओपन कर रहा हूँ, मतलब सी को छोड़ के डी ई में आप कर सकते हो। मैंने ई को ओपन कर लिया, यहाँ पर आ, मेरा जो फोल्डर है उसको बनाऊंगा। जैसे कुछ अलग-अलग टाइप का, मतलब तीन चार ठो मैं फोल्डर बना लूँगा। बना लेने के बाद मैं जिस टॉपिक पर काम करता हूँ और उस टॉपिक का अलग-अलग फोल्डर बना लेता हूँ, उसका नाम भी यूज़ करूँगा, ठीक है। अलग-अलग, जैसे आप दस टॉपिक के साथ काम कर रहे हो तो आपको अलग-अलग उसका मतलब नाम भी रखना पड़ेगा। जैसे मैं काम करता हूँ कॉमेडी में काम करता हूँ, ठीक है, और उसके बाद मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाला वीडियो में काम करता हूँ और मूवी क्लिप्स में भी काम करता हूँ, मूवी क्लिप्स। तो मैंने अलग-अलग फोल्डर बना लिया। उसके बाद मेरा जो स्टेप्स है वो है create folder Chrome in drive D और ई, मतलब अभी क्रोम को क्लोन करना होगा। तो क्रोम कैसे क्लोन करना होता है, वो आपका जो जैसे क्रोम ये ओपन हुआ है, ठीक है, अगर आपका आईडी लॉगिन है तो उसको लॉग आउट करके भी आप कर सकते हो। जैसे मेरा ये अकाउंट लॉगिन नहीं है तब भी मैं कर सकता हूँ। ये जो आपका दिख रहा है, जो ये एक फ़ोटो लगा हुआ यू वाला, यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो ऐड वाला ऑप्शन है यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए ये जो आपका आपके सामने एक पेज आ गया और एक टैब आ गया। टैब पर आप अपना जो set up your new Chrome profile to access your Chrome stuff across all your devices, sign in then turn on sync. तो दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन है, साइन इन और कंटिन्यू विथ एन अकाउंट। तो आपके पास अगर दूसरा अकाउंट है तो वो भी ओपन कर सकते हो और कंटिन्यू विथ एन अकाउंट मतलब कुछ भी आप कर सकते हो। क्लिक करने के बाद आपके सामने कस्टमाइज योर क्रोम प्रोफाइल वाला ऑप्शन आ गया, फोटो लगाने वाला भी ऑप्शन आ गया। दोस्तों एक क्रोम को आपको क्लोन करना होगा, जो यहाँ पर लिखा हुआ है ऐड ए नेम और लेबल लाइक वर्क पर्सनल और किड्स, मतलब यहाँ पर आपको एक नाम देना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पर कॉमेडी लिए, कॉमेडी के लिए जो सेटअप बना रहा हूँ तो कॉमेडी लिख दिया, कॉमेडी पेज वन यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। लिखने के बाद इसके लिए मैं एक कलर दे देता हूँ, जैसे ये वाला कलर ठीक है, इसको दे दिया, और चाहे भी दे सकते हो, ठीक है। कलर देने के बाद इसको मैं जो क्रिएट ए डेस्कटॉप शॉर्टकट यहाँ पर मैं डन कर दूंगा। डन करने के बाद ये जो नया जो क्रोम पेज है, देखिए यहाँ पर कॉमेडी पेज वन ये क्रिएट हो गया है। तो इसको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप है इसको डी या ओ ई में शिफ्ट करना है। तो ये ये कहाँ पर है, ये मेरा डेस्कटॉप पर है, मतलब सी ड्राइव में। तो इसको यहाँ पर कंट्रोल एक्स करके जो डी और ई है कहीं भी इसको सेव करना होगा, ठीक है। जैसे मैं कॉमेडी वाला में सेव करूँगा तो कॉमेडी में काम कर रहा हूँ तो कॉमेडी वाला में मैंने यहाँ पर इसको सेव कर लिया, ठीक है। मतलब एक और एक स्टेप है थोड़ा, मतलब इसको यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया। तो पेस्ट करने से पहले और एक काम है, यहाँ पर कुछ और भी फोल्डर बनाना होगा। जैसे कॉमेडी वाला ऑप्शन है तो कॉमेडी वाला फोल्डर में आकर मुझे हर एक दिन, मतलब हफ्ते में अगर सात दिन आप काम करना चाहते हो तो अलग-अलग डे पर अलग-अलग ब्राउज़र पर अलग-अलग क्लोन पर आपको काम करना पड़ेगा, नहीं तो आप पकड़े जा सकते हो। तो क्या करना होगा, जैसे मैं एग्जाम्पल के दौरान मैं कुछ अलग फोल्डर बना रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर दो फोल्डर बना दिया, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिख दिया है मंडे, ठीक है, मंडे लिख दिया और सेकंड वाला ऑप्शन में लिख दिया मैंने ट्यूसडे, मतलब अलग-अलग ट्यूसडे, मतलब अलग-अलग डे में अगर अलग-अलग फोल्डर के लिए अलग-अलग ब्राउज़र से आप काम करोगे, मतलब अलग-अलग क्रोम से, तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ये क्या होगा, इसको यहाँ पर मंडे में अब इसको शिफ्ट कर दीजिए। शिफ्ट करने के बाद ये जो क्रोम वाला ऑप्शन है इसको आप एडिट करके पर्सन वन भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका जो मंडे के लिए जो शेयरिंग सेटअप है वो बन गया। इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जो नॉर्मल वाला जो क्रोम है उसको नहीं खोलना है, जो दूसरा आपने बनाया उसको खोलना है। उसको खोलने के बाद यहाँ पर आपको नॉर्मली सर्च करना होगा facebook, ठीक है, facebook डॉट कॉम। यहाँ से आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको अपना आईडी और पासवर्ड देना होगा। मैंने जो अपना शेयरिंग सेटअप बना ले तो मैं अभी नहीं दे रहा हूँ। तो इसको देने के बाद आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर जो राइट साइड में आप देख रहे हो बुक मार्क this tab, तो इसको आप बुक मार्क कर लीजिए। यहाँ पर facebook लॉगिन और साइन अप आ रहा है, अगर आपने लॉगिन कर लिया तो यहाँ पर आपका आईडी आ जाएगा, ठीक है। दोस्तों इसको करने के बाद यहाँ पर इसको डन कर दीजिए, मतलब यहाँ पर आपका बुक मार्क सेटिंग हो गया है। तो दोस्तों मंडे वाला ऑप्शन में आकर अगर आप ये कॉमेडी पेज वन में क्लिक करोगे तो आपका जो बुक मार्क है वो यहाँ पर आ जाएगा। मतलब इस पर एक क्लिक करोगे तो आप facebook में चले जाओगे। अगर अपना अकाउंट लॉगिन है तो यहाँ पर आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। मतलब इससे आपका क्या फ़ायदा होने वाला है, जो अगर आप बार-बार अलग-अलग जो क्रोम से, मतलब अलग-अलग ब्राउज़र से अलग-अलग, मतलब बार-बार आप अपना अकाउंट को लॉगिन करोगे तो उसके दौरान एक चेकिंग होता है, उस चेकिंग में आप फंसोगे नहीं, तो आपका कोई दिक्कत नहीं होगा। तो अगर आपने बहुत ज़्यादा मतलब आईडी को क्लोन कर लिया और मल्टीपल आईडी आप बना लिए तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगा। तो एक ही शेयर में अलग अलग ग्रुप में आपका जो पोस्ट है उसको शेयर कर सकते हो। तो दोस्तों ये बहुत इजी ट्रिक्स है और इजी टिप्स है, जो एक बार सीख ले वो कभी भूलेगा भी नहीं। तो दोस्तों इसी तरीके से जो एक शेयरिंग सेटअप है इसको बनाना पड़ता है। दोस्तों एक शेयरिंग सेटअप कैसे बनाना होगा तो आपको दिखा दिया। तो अगर आप अलग अलग मंडे से शुरू करके आप संडे तक बना सकते हो और जितना भी चाहे उतना भी बना सकते हो। और इसी तरीके से आपको अलग अलग नाम भी देना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर आप एक facebook पेज का नाम दे दिया, अपना आईडी यहाँ पर आईडी सेव कर लिया और वहाँ से आपका ग्रुप का भी ऐड कर लिया, ठीक है। और इसी तरीके से जैसे सौ, दो सौ, हज़ार आप पेज बना लोगे तो आप ढूंढ नहीं पाओगे। तो इसी दौरान यहाँ पर आपको नाम लिख देना पड़ेगा, जब ये कौन सा डे के लिए आप यूज़ कर रहे हो या किस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हो। तो, तो इसी तरीके से अपना जो Facebook Sharing Setup है वो बना सकते हो। तो दोस्तों अगर वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और दोस्तों facebook के बारे में नया नया जो वीडियो है उसको देखना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। दोस्तों ये वीडियो यही तक और मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में। जय हिंद।